हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का जो बोर्ड की परीक्षा है 16 फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, जैसे ही बोर्ड का परीक्षा स्टार्ट होने वाला है तो जो छात्र हैं उनके मन में अनेक प्रकार की समस्याएँ उत्पन्न हो चुकी है। वो क्या कर रहे हैं कि उनमें सबसे ज़्यादा समस्या है भूलने की समस्या। वो सुबह याद कर रहे हैं, शाम तक भूल जा रहे हैं, यानी इतना उनके अंदर टेंशन है कि वो सुबह में याद कर रहे हैं, शाम को भूल जा रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, जो भूलने की समस्या है इसको दूर करने के लिए आपको क्या करना है कि जो टॉपिक आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, टॉपिक जो पढ़ रहे हैं उस टॉपिक को क्या कीजिए, जो रफ है आपका उस पर आप मौखिक उस टॉपिक को एक बार दो बार लिख लीजिए। यदि लिखते हैं तो आप क्या करेंगे, देखेंगे कि आपको वो टॉपिक अच्छे से क्लियर हो जाएगा। आपको वो दो या तीन दिन वो हमेशा के लिए आपके दिमाग में छप जाएगा। इसीलिए जो भूलने की जो समस्या है इसको दूर करना है आपको, तो आप क्या कीजिए कि जो टॉपिक पढ़िए, जो जैसे आपको मानव नेत्र पढ़ना है या कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हैं तो उस टॉपिक को आप अच्छे से याद कीजिए और उसको क्या कीजिए फ्रेंड्स, अपने रफ पे लिख लीजिए। फिर फ्रेंड्स क्या कीजिए कि आप अगले दिन जब बैठते हैं पढ़ने के लिए अगले दिन है, तो आप क्या कीजिए कि उस टॉपिक जो पढ़े हैं आप उस टॉपिक को एक आप मौखिक देख लीजिए कि आपको याद है कि नहीं। यदि नहीं याद है तो आप उस नोट्स को उठाइए, उस नोट्स से आप उसको देखिए, फिर इसको लिख लीजिए। यदि आप इस तरह पढ़ते हैं तो आप कभी भी किसी भी टॉपिक को कभी भूल नहीं सकते हैं, ठीक है। देखिए सबसे अच्छा तरीका यही है किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए कि उसको आप एक बार अंजादी याद कीजिए, याद करने के बाद उसे रब पे ज़रूर लिखिए। यदि एक बार लिख देते हैं तो उससे आपको दो तीन फ़ायदे होंगे। पहला फ़ायदा होगा कि आपकी जो राइटिंग होगा, जो राइटिंग हो इम्प्रूव होगा। दूसरा फ़ायदा आपको उससे मिलेगा कि आपकी जो स्पीड हो जाए, लिखने की स्पीड बोर्ड के एग्ज़ाम में वो बढ़ जाएगी। तीसरा ये होगा कि उस टॉपिक को आप कभी भी भूलेंगे नहीं। यदि उसको रब पे आप लिख देते हैं तो कभी भी नहीं भूलेंगे, ठीक है। तो भूलने की जो समस्या है फ्रेंड्स, इसका मेन निचोड़ ये निकलता है कि आप जिस टॉपिक को याद कीजिए उसको रफ पे ज़रूर लिखिए। फ्रेंड्स देखिए, जैसे ही आपका टाइम टेबल आया है, छात्रों के मन में अनेक प्रकार की बेचैनी आ गई है। ये बेचैनी क्या है फ्रेंड्स, वो सोच रहे हैं कि आपकी बोर्ड की जो पेपर होने वाला उसमें कौन सा टॉपिक पूछेगा, कौन सा प्रश्न आएगा, कैसा प्रश्न आएगा। तो फ्रेंड्स एक चीज़ यहाँ पे आपको बता दें कि आप अपने मन को पहले शांत रखिए। प्रश्न पत्र में जो प्रश्न आएगा वो सभी के लिए एक समान होगा, ठीक है। फिर इसके बाद अपने मन को शांत रखते हुए आप ये छोड़ दीजिए कि बोर्ड के पेपर में क्या आने वाला है। बस आप क्या कीजिए कि अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग जो प्रश्न सबसे ज़्यादा बार पूछा है उसी को आप बार बार पढ़ते रहिए, ठीक है। तो पहले इसमें क्या कीजिए कि अपने मन को एकदम शांत रखिए, ठीक है, फ्री रखिए, टेंशन फ्री होकर पढ़ाई यदि करते हैं तो आप बोर्ड की परीक्षा में टॉप कर जाएंगे, इतना बात जान लीजिएगा। टेंशन लेके कभी नहीं पढ़ना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। अब अगला आता है फ्रेंड्स, क्या पढ़ें।
ये सबसे बड़ी समस्या है। जैसे ही पेपर नज़दीक आता है सभी के मन में चलने लगता है क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए फ्रेंड्स, अभी तो आप साल भर में सब पढ़ लिए होंगे। अब इस समय आपको क्या करना है कि जो क्वेश्चन बैंक चल रहा है, अवतार हो गया या कोई भी क्वेश्चन बैंक हो गया, ठीक है, उस क्वेश्चन बैंक को जो प्रीवियस ईयर में पेपर हो चुका है उसमें जो क्वेश्चन पूछ चुके हैं उसी क्वेश्चन को आप बार बार लगाइए, ठीक है, क्योंकि वही टॉपिक आपके एग्ज़ाम में आते रहते हैं, घुमा फिरा के प्रश्न सिर्फ चेंज हो जाता है, वही आते रहते हैं। तो ये आप क्या कीजिए कि जो आप पढ़े हैं उसी को बार बार रिवीजन कीजिए। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक अवतार हो गया, ठीक है, इसको आप पढ़िए, उसमें देख लीजिए कौन सा क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बार पूछा गया, उसको याद रखिए, उसको रब पे लिखते रहिए। और फ्रेंड्स, अगला जो आते हैं समस्या, सबसे बड़ी समस्या है कि कई छात्री इसलिए परेशान है कि वो उसका प्रश्न पत्र कहाँ मिलेगा, वो गूगल पे, यूट्यूब पे इधर उधर खोज रहे हैं। तो फ्रेंड्स एक बात बता दें कि आपका जो एडमिट कार्ड, जो प्रश्न पत्र है, ठीक है, जो प्रश्न पत्र है आपको ना गूगल पे मिलेगा ना यूट्यूब पे मिलेगा। ये आपका जो प्रश्न पत्र है आपके विद्यालय पे मिलेगा। कहाँ मिलेगा फ्रेंड्स? विद्यालय, जब जिस विद्यालय में आप पढ़ रहे हैं उसी विद्यालय में आपके एडमिट कार्ड मिलेगा। आपके जो अध्यापक होंगे आपको एडमिट कार्ड पेपर से दो या चार दिन पहले दे देंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स एडमिट कार्ड के बारे में क्या पढ़ें, क्या समस्याएं हैं, ये अपने मन को शांत रखते हुए अपने कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाते हुए पढ़ाई कीजिए। यदि आप इस तरह पढ़ेंगे तो आप एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट आपको बोल रहे हैं कि टॉप करेंगे, ठीक है। पहले अपने मन को शांत रखना चाहिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।